शाही चामा मस्जिद में अश्लील दान्स का वीडियो वारल हो रहा है जिसमें दो विदेशी लड़किया मस्जिद के अंदर डान्स करती भी नजर आ रही है जी हाँ, हाल ही में TikTok पर बनाया गए एक वीडियो काफी वायरल हो रहा है इस वीडियो को लेकर शोचल मीडिया पर तो बबाल हो ही रहा है साथी विशेश समुदाय के लोगों में भी इस वीडियो को लेकर काफी गुस्सा भरा हुआ है उनका कहना है कि इबादत कामें इस तरह की हरकत बिलकुल परदाश नहीं की जा सकती आप वीडियो में देख सकते हैं कि किस तरह से विदेशी यूवतियां जावा मस्जिद के अंदर टांस करती भी नजर आ रही है इतना ही नहीं इस दोरान कई और भी वीडियो सामने आई हैं जिन में से एक वीडियो में एक लड़का मस्जिद में डांस कर रहा है तो वहीं नमास पढ़ने वाली और दुआ करने वाली पावन जगाओ को कुछ लोगों ने खेल का मैतान समझ लिया है आप देख भी सकते हैं किस तरह से दो लड़के एक बच्चे को उठाकर पानी में फेक देते हैं इस तरह की दो और भी वीडियो है जिसमें कोई डांस कर रहा है तो कोई किसी फ्लम के डालॉग पर आक्टिंग कर रहा है इन वीडियो के वाइरल होने के बाद सभी का ये कहना है कि विदेशी यूखतियों को इस बात का पता नहीं होगा कि यहां ऐसा नहीं कर सकते इसलिए उन्होंने टिक्टॉक के लिए ये वीडियो बनाया लेकिन सवाल ये उठता है उन योगतियों और उन सभी को ऐसे करने से रोकने की जिम्मदारी मस्जित के प्रबदन की थी जिसमें वे मस्जित के प्रबदन के लोग नाकाम रहें फिलाल जामा मस्जित में मेन हॉल में जाने के लिए 7 गेट में से 6 को टूरिस्टों के लिए बंद कर दिया गया है किवल एक बड़े गेट को ही टूरिस्टों के लिए रखा गया है ताकि उनकी सेफटी सुनक्षित हो